मेरे साथ इस वक्त दो बड़े रिनाउंड एक्सपर्ट जुड़ रहे हैं। मैं माफी चाहूंगा आप दोनों से क्योंकि ये फाइनेंस सेक्रेटरीज का इंटरव्यू था, ये बहुत ज़रूरी समझ दर्शकों को सुनवाना था, लेकिन हमारे साथ मुकेश भूटानी साहब जुड़ रहे हैं, सीए हैं, टैक्स एक्सपर्ट हैं, हमारे साथ राहुल गुप्ता साहब भी जुड़ रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का। भूटानी जी, मैं सबसे पहले आपसे पूछना चाहता हूं, ये जो पूरी कंफ्यूजन हो रही है लोगों को new tax regime old tax regime की, मैं बड़ा बेसिक सवाल से शुरू करता हूं। कहा गया कि न्यू Tax Regime Default है, इसका क्या मतलब होता है और इसे Default क्यों बनाया गया, और क्या अगर मैं चाहूं तो ओल्ड Tax Regime में जा सकता हूं?
ये जो आपने न्यू
मिस्टर भूटानी, अगर आपको मेरी आवाज आ रही है सर, तो मैं आपसे जानना चाह रहा हूं कि ये जो बड़ा जी।
हाँ देखिए, ये जो न्यू Tax Regime है ये इंट्रोड्यूस की थी 2020 में। 2014 के बाद टैक्स स्लैब में कोई चेंज नहीं हुआ था और 2020 की रेजिम का कारण ये था कि आपने टैक्स पेयर को चॉइस दिया है, आप यहाँ एग्जेम्पशन लें और ज़्यादा कमती थ्रेशोल्ड का फैसिलिटी अवेल करें या एग्जेम्पशन नहीं लें और आप अपना थ्रेशोल्ड बढ़ा लें। इस ऑप्शन के कारण काफ़ी सारे टैक्स पेयर, जैसे अभी सीबीडीटी के चेयरमैन ने कहा था, they did not opt for the concessional tax regime. अब ये रिवाइज किया गया है 2023 में और ये न्यू Tax Regime रिवाइज इसलिए किया गया है, इसका मतलब ये है कि आप ये ऑप्शन एक ही बार एक्सरसाइज कर सकते हैं, या आप पुरानी रेजिम में जा रहे हैं या नई रेजिम में जा रहे हैं। तो ये 2023 का जो नई रेजिम है ये 2020 की मॉडिफाइड रेजिम है। इससे आपको जो आपके स्क्रीन में आपने लिखा है जो टैक्स रेट्स हैं वो लागू होंगे।
जी।
और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि जो 5 लाख से 7 लाख का लिमिट रेस किया गया है ये न्यू रेजिम में ही मिलेगा। अगर आप न्यू रेजिम में जाएंगे तभी ही आपको ये लाभ होगा रेट्स का, नहीं तो अगर आप ओल्ड रेजिम में रहने चाहिए तो आपका थ्रेशोल्ड 5 लाख ही रहेगा।
जी।
ये इसका मतलब है।
राहुल गुप्ता साहब, लोग अब ये पूछ रहे हैं सबसे पहली बात कि मुझे क्या फायदा है, मुझे क्या ये जो नई Tax Regime है, जिस तरीके से सरकार ने इसमें तीन लाख रुपए तक की एक रिबेट भी दी है और जो स्लैब्स हैं वो भी चेंज हो गई हैं, तो दोनों में से ज्यादा अट्रैक्टिव कौन सी है? क्योंकि ये तो साफ दिखाई पड़ रहा है कि सरकार का पुश है नई Tax Regime की तरफ से।
देखिए, आमतौर पर पहली रिजीम में क्या होता था, तीन तरह की कटौतियां होती थी। एक एग्जेम्पशन, मतलब कि वो आय जिस पे टैक्स नहीं लगता था। दूसरी चीज़ डिडक्शन, मतलब आपकी आय तो इतनी है परंतु इसमें से कुछ और कटौती मिल सकती है यदि आप इन्वेस्टमेंट ऐसी करें या आपने हेल्थ पे एक्सपेंडिचर करा हो। तीसरी चीज़ का नाम था रिबेट।
यानी कि आपका यदि आपकी आय पे टैक्स बन गया मान लीजिए पचास हज़ार, तो सरकार उसमें आपको कहती है दस हज़ार आप टैक्स और कम कर दीजिए। अब एक आम आदमी के लिए वो तीनों चीज़ें जो कटौती वाली तीनों चीज़ें हैं वो समझकर नेट इनकम टैक्स समझने वाली बात वो थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाती थी। सरकार ने उसको सरल बनाने के लिए, आसान बनाने के लिए नई Tax Regime बताई कि आप कोई भी एग्जेम्पशन डिडक्शन ना लें तो हम पहले स्लैब में जीरो, दूसरे स्लैब में पाँच प्रतिशत, तीसरे स्लैब में दस प्रतिशत, इस तरह से आपसे टैक्स लेंगे। ये स्कीम सरकार ने नई अपने सामने रख दी। अब आप जो बात कह रहे हैं उसके अंदर ना सबसे आसान बात जो एक आम आदमी के लिए टैक्सेशन तो सरकार ने कम कर दिया, साथ में आपको ये भी समझा दिया कि अगर आपकी सालाना आय, जैसे सरकार आज बता रही है नौ लाख रुपए है, तो आपको केवल पैंतालीस हजार टैक्स देना है। तो आपके दिमाग में एक अंदाज़ा तय है कि आप अगर इतना आय कमाएंगे तो अंदाज़न उसका पाँच प्रतिशत, दस प्रतिशत आपके दिमाग में फिक्स है, जो कि पहले वाले सिस्टम के अंदर एग्जेम्पशन डिडक्शन रिबेट के सिस्टम के अंदर जैसे सीबीडीटी चेयरमैन ने बताया, तो उस सब की कैलकुलेशन एक मेथडोलॉजी से होती थी। एक आम आदमी अपने आप अपने रिटर्न का हिसाब लगाना या भर लेना या कुछ चीज़ें छूट जाना, इस तरह की समस्याएं रहती थी। तो सरकार इस बात को प्रोत्साहन कर रही है कि आप नए Tax Regime में बिना कटौती वगैरह वाले मेथड के अंदर सीधा सीधा अपनी स्लैब के हिसाब से अपना इनकम टैक्स बनाएं और खुद ही उसको पे कर दें। और हमेशा आपको पता रहे कि यदि आप मान लीजिए नौ लाख कमा रहे हैं तो आपके हाथ में साढ़े आठ आ जाएंगे।
जी।
पहले आपको वो हिसाब लगाने के अंदर एक आम आदमी अपने आप अपने मन में या अपनी बेसिक कैलकुलेशन से वो हिसाब नहीं लगा सकता था, और सरकार उस पर स्विच ओवर करने की कोशिश भी कर रही है।
जी।
उसका भी एक कारण है सरकार की तरफ से।
बिल्कुल।
इसमें क्या होता था, कुछ गलतियां हो जाती थी, इसमें रिवीजन के लिए भी सरकार को प्रोविजन देना होता था कि आप इनकम टैक्स रिटर्न रिवाइज कर लीजिए। फिर कुछ मिस्टेक हो गई यदि मान लीजिए, तो एक सेक्शन था सेक्शन एक सौ चौवन, उसके अंदर आप अपनी रिटर्न की मिस्टेक और एरर अपीयरेंस ऑन रिकॉर्ड को ठीक करा सकते थे।
हम्म हम्म।
तो सरकार चाह रही है कि आम आदमी और सरकार दोनों का काम कम हो जाए और कम होकर सीधा आपको अपना अंदाजा लग सके। अब सरकार उसके प्रोत्साहन के लिए आपको सात लाख तक के लिए कह रही है कि सात लाख तक एग्जेम्पशन है, आप उसके अंदर चले जाएं।
जी। बिल्कुल आ, बिल्कुल, लेकिन कहीं ना कहीं लोगों को इस बात की भी फिक्र है कि सरकार जो पहले जो पुरानी Tax Regime थी उसमें आप काफी सारी सेविंग करते थे, क्या सरकार कहीं ना कहीं जो जो सेविंग का एक कल्चर था उस, उसको हतोत्साहित इससे नहीं होंगे या नहीं होंगे। लेकिन ये जो बात है सबको अपने अपने बजट के हिसाब से देखना पड़ेगा कि आपके लिए कौन सी Tax Regime ज्यादा बेहतर है। अगर अभी भी आप पूरे बेनिफिट Tax Regime के ले पाते हैं ओल्ड Tax Regime के, तो शायद आपको उसमें ज्यादा बेहतर होगा, लेकिन बहुत सारे लोग आ, पूरी तरीके से उसका फायदा उठा नहीं पाते, तो शायद उनके लिए ये ज्यादा बेहतर होगा जो नई Tax Regime है। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का हमारे साथ जुड़ने के लिए।